नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि बहुलकीकरण क्या होता है। बहुलक विभिन्न प्रकार के होते हैं और इन बहुलक को बनाने की विधियां भी विभिन्न होती हैं। बहुलक के निर्माण की रासायनिक समीकरण किस प्रकार लिखी जाती है, आज के इस वीडियो में इसी बात को हमें समझना है। मान लेते हैं हमारे पास एक पदार्थ है और उस पदार्थ के ये छोटे-छोटे अणु हैं और इन छोटे-छोटे अणुओं को कहा जाता है एकलक। अंग्रेजी में इन छोटे अणुओं को मोनोमर कहा जाता है। इन छोटे-छोटे अणुओं की संख्या हजारों हो सकती है और जब ये छोटे-छोटे अणु आपस में जुड़ते हैं, मतलब इन सभी अणुओं के बीच बंध का निर्माण होता है, तो एक बड़ा अणु बनता है। इस बड़े अणु में ये सभी छोटे-छोटे अणु आपस में जुड़े होते हैं और इन अणुओं के जुड़ने से एक बड़े अणु की लंबी श्रृंखला बनती है, आप कह सकते हो एक चेन बनती। और इस बड़े अणु को कहा जाता है बहुलक। अंग्रेजी में इसे कहा जाता है Polymer. तो आपको याद रखना है कि छोटे-छोटे अणु एकलक कहलाते हैं और एकलक अणु आपस में जुड़कर बड़ा अणु बनाते हैं। इस बड़े अणु को कहा जाता है बहुलक। और दोस्तों, बहुलक बनाने की यह प्रक्रिया बहुलकीकरण कहलाती। दोस्तों, बहुलकीकरण को बहुलकन भी कहा जाता है, कभी-कभी इसे बहुलीकरण भी कहा जाता है। अंग्रेजी में इसे पॉलीमराइजेशन कहते हैं।
बहुलीकरण प्रक्रिया में भाग लेने वाले सभी एकलक अणु समान प्रकार के होते हैं, तो बनने वाले बहुलक को समबहुलक कहा जाता है। समबहुलक का मतलब है कि यह बहुलक समान प्रकार के एकलक अणुओं से मिलकर बना है। और जब एकलक अणु भिन्न भिन्न प्रकार के होते हैं तो बनने वाले बहुलक को सहबहुलक कहा जाता है। बहुलकीकरण प्रक्रिया दो प्रकार की होती है, योगात्मक बहुलकीकरण और संघनन बहुलकीकरण। योगात्मक बहुलकीकरण क्या होता है? इसके नाम में योग लिखा हुआ है। योग का मतलब जोड़ना होता है। जब किसी बहुलकीकरण अभिक्रिया में एकलक अणु आपस में जुड़ते हैं, मतलब एकलक अणुओं का योग होता है और उस योग से बहुलक बनता है, तो इस प्रक्रिया को कहा जाता है योगात्मक बहुलकीकरण। परंतु जब एकलक अणु आपस में जुड़ते हैं, एकलक अणुओं के बीच बंध का निर्माण होता है और बंध निर्माण में जल का अणु या कोई अन्य छोटा अणु बाहर निकलता है, तो इस प्रकार के बहुलकीकरण को कहा जाता है संघनन बहुलकीकरण। यहाँ पर संघनन से मतलब है जल के अणु का निकलना। तो बहुलकीकरण दो प्रकार से हो सकता है। जब एकलक अणुओं का योग होता है तो योगात्मक बहुलकीकरण, और जब एकलक अणु आपस में जुड़ते हैं और बंध बनता है तो बंध निर्माण में जल का अणु बाहर निकलता है, तो इसे कहा जाता है संघनन बहुलकीकरण। सबसे पहले हम समझेंगे कि योगात्मक बहुलकीकरण क्या होता है। योगात्मक बहुलकीकरण से बनने वाले बहुलक को योगात्मक बहुलक कहा जाता है। दोस्तों, ऐसे कौन से एकलक अणु हैं जो योगात्मक बहुलक बनाते हैं? तो इसे पहचानना बहुत आसान है।
वह एकलक अणु जिनमें या तो द्विबंध पाया जाता है या त्रिबंध पाया जाता है, वे एकलक अणु योगात्मक बहुलक बनाते हैं। और यदि द्विबंध या त्रिबंध अनुपस्थित है तो योगात्मक बहुलक नहीं बनता है। तो चलो इसे एक उदाहरण द्वारा समझते हैं। हमारे पास एथीन के तीन अणु हैं और हम देखना चाहते हैं कि ये तीनों अणु आपस में किस प्रकार जुड़ते हैं। इन तीनों अणुओं में डबल बॉन्ड उपस्थित है, तो ये तीनों अणु आपस में जुड़कर योगात्मक बहुलक बनाते हैं। जहां द्विबंध उपस्थित होता है वहां पर एक सिग्मा बंध और एक पाई बंध होता है। सिग्मा बंध प्रबल होता है और पाई बंध दुर्बल होता है। दुर्बल बंध आसानी से टूट सकता है। तो आपको क्या करना है कि डबल बॉन्ड में इस पाई बंध को तोड़ना है और तोड़ने के बाद इस तरह से दर्शाना है। आप इसे इस प्रकार समझ सकते हो, यहाँ पर पाई बंध होता है और उस पाई बंध को इस तरह से आपको तोड़ना है। आप चाहे तो इन बंधों को इस तरह से सीधा दर्शा सकते हो। एथीन के इस अणु में पाई बंध को हम तोड़ देते हैं। इसी प्रकार इन दोनों अणुओं में पाई बंध को तोड़ देते हैं। अब आपको क्या करना है, इन एथीन के अणुओं को आपस में जोड़ना है। तो इस एक एथीन अणु का यह बंध इस दूसरे बंध के साथ मिलकर यहाँ पर एक बंध बनाता है। इसी प्रकार यहाँ पर एक बंध बनता है और इसी प्रकार यदि चौथा, पांचवा, छठा अन्य कोई एथीन का अणु है तो आगे भी बंध बनते हैं और इस ओर भी आगे बंध बन सकते हैं। यहाँ पर तीन एथीन के अणुओं को हमने जोड़ा, इनकी संख्या हजारों हो सकती है। तो इतने सारे अणुओं को जोड़कर हम नहीं देख सकते। जो अणु हमें प्राप्त होता है वह बहुत बड़ा अणु है और इसी बड़े अणु को कहा जाता है बहुलक। और एथीन अणुओं के योग से, एथीन अणुओं के जुड़ने से यह बहुलक बनता है, तो यह योगात्मक बहुलक कहलाता है।
यहाँ पर हमने एथीन के तीन अणुओं को जोड़कर एक बहुलक बनाया। इस बहुलक का सूत्र किस प्रकार लिखते हैं? तो किसी एक एथीन के अणु को यहाँ पर इस प्रकार दर्शाना है और ऐसे अणुओं की संख्या यहाँ पर तीन है। तो आपको इस तरह से ब्रैकेट बनाना है और उसके नीचे तीन लिखना है। इसका मतलब होता है कि एथीन के तीन अणु आपस में जुड़े हुए हैं। यदि यहाँ पर एथीन के चार अणु हैं तो आपको चार लिखना है, पांच अणु हैं तो आपको पांच लिखना है, छह अणु हैं तो आपको छह लिखना है, एक हजार अणु हैं तो यहाँ पर आपको एक हजार लिखना है। और यदि आपको नहीं पता इनकी संख्या क्या है, इनकी संख्या एन हो सकती है, तो यहाँ पर आपको एन लिखना है। बहुत सारे एथीन के अणु आपस में जुड़कर एक बड़ा एथीन बनाते हैं। मतलब बहुत सारे एथीन के मिलने से एक बड़ा अणु बहुएथीन बनता है। बहु का मतलब बहुत सारे, तो इसका नाम होगा बहुएथीन। इस बहु को साइंस में पॉली कहा जाता है, तो इसका नाम होगा पॉलीएथीन। परंतु जब इसके नाम का उच्चारण किया जाता है तो ए साइलेंट हो जाता है और इसे कहा जाता है पॉलीथीन। और पॉलीथीन प्लास्टिक का यह सूत्र है। तो पॉलीथीन के निर्माण की समीकरण को आप इस प्रकार लिख सकते हो। तो दोस्तों, यह पॉलीथीन के निर्माण की रासायनिक समीकरण है। यहाँ पर एथीन एकलक अणु है और इन अणुओं की संख्या एन है। एथीन के एन अणु आपस में जुड़कर पॉलीथीन का एक बड़ा अणु बनाते हैं। यदि इस एथीन के अणु में से एक हाइड्रोजन परमाणु को हम हटा देते हैं और उसके स्थान पर हम लिख देते हैं क्लोरीन, तो इसका सामान्य नाम है वाइनिल क्लोराइड।
वाइनिल क्लोराइड के यहाँ पर एन अणु है और इसमें कार्बन कार्बन के बीच में द्विबंध है, तो इसके एन अणु आपस में योग करते हैं, मतलब योगात्मक बहुलकीकरण होता है और योगात्मक बहुलक बनता है। और इस बड़े अणु को हम इस तरह से दर्शा सकते हैं। यहाँ से हमने हाइड्रोजन को हटाकर क्लोरीन को जोड़ा था, तो इस क्लोरीन को यहाँ पर हम बना देते हैं। अब इसका नाम क्या होगा? वाइनिल क्लोराइड के बहुत सारे अणु आपस में जुड़कर इस अणु को बनाते हैं, तो हम लिख सकते हैं बहु वाइनिल क्लोराइड। इस बहु के स्थान पर आप लिख सकते हो पॉली वाइनिल क्लोराइड। संक्षिप्त में इसे पी वी सी कहा जाता है। और दोस्तों, यह पीवीसी प्लास्टिक है और इसका उपयोग मजबूत पाइप बनाने में किया जाता है। इन पाइप को कहा जाता है पीवीसी पाइप। यह एथीन का अणु है और इस एथीन के अणु में यहाँ से हाइड्रोजन को हटाकर हम जोड़ देते हैं सी एन, तो इसका नाम है वाइनिल साइनाइड, परंतु इसका प्रचलित नाम एक्रिलोनाइट्राइल है। तो इस एक्रिलोनाइट्राइल के एन अणु आपस में जुड़कर एक बड़ा अणु बनाते हैं। इस बड़े अणु में यहाँ से हाइड्रोजन को हटाकर हम सी एन को यहाँ पर लिख देते हैं। तो यह जो बड़ा अणु बना इसका नाम होगा पॉली वाइनिल साइनाइड, परंतु इसका प्रचलित नाम एक्रिलोनाइट्राइल है। तो यहाँ पर इसका नाम हम लिख देते हैं पॉली एक्रिलोनाइट्राइल। संक्षिप्त में इसका नाम पी ए एन होता है, पॉली एक्रिलोनाइट्राइल आप कह सकते हो इसे पान। तो इस अभिक्रिया में एक्रिलोनाइट्राइल एकलक अणु है और इस एकलक अणु के योगात्मक बहुलकीकरण से बनने वाला बड़ा अणु पॉलीएक्रिलोनाइट्राइल पी ए एन पान है। यह भी विशेष प्रकार की प्लास्टिक है।
अब ऐसा करते हैं, इस एथीन अणु में से हाइड्रोजन परमाणु को हटाकर उसके स्थान पर इस समूह को जोड़ देते हैं। इसे कहा जाता है बेंजीन। बेंजीन का अणुसूत्र होता है सी सिक्स एच सिक्स। अब बेंजीन को यहाँ पर हमें जोड़ना है, तो इस बेंजीन में से एक हाइड्रोजन परमाणु को हमें हटाना होता है, तो यहाँ पर हाइड्रोजन की संख्या हो जाती है पाँच और इस प्रकार इस समूह को दर्शाते हैं। तो इसे हम यहाँ पर जोड़ देते हैं। आप चाहे तो इसके स्थान पर इस बेंजीन को यहाँ पर बना सकते हो। इस यौगिक का नाम है स्टाइरीन, यह इसका सामान्य नाम है। अब आप देखिए, स्टाइरीन के एन अणु आपस में जुड़कर एक बड़ा अणु बनाते हैं। तो इस बड़े अणु में इस हाइड्रोजन को हटाकर यहाँ पर हम बेंजीन बना देते हैं। स्टाइरीन एकलक अणु है और ऐसे अनेक अणु जुड़कर बहुलक बनाते हैं। यह योगात्मक बहुलक है और इसका नाम क्या होगा, तो आपको क्या करना है, इस स्टाइरीन को के नाम को यहाँ पर लिखकर इस नाम के आगे पॉली लिखना है। तो इस बहुलक का नाम है पॉलीस्टाइरीन। अब ऐसा करते हैं, इस हाइड्रोजन को यहाँ से पूरी तरह से हटा देते हैं और यहाँ से भी हाइड्रोजन को हम हटा देते हैं और इस एथीन के अणु में इन दोनों बंधों के साथ दो फ्लुओरीन परमाणु जोड़ देते हैं। इस संरचना का नाम एथीन है और इससे चार प्रतिस्थापित समूह जुड़े। इन प्रतिस्थापित समूह फ्लुओरीन को कहा जाता है फ्लुओरो।
तो इसका नाम होगा फ्लूओरोएथीन। परंतु यहाँ पर फ्लूओरो की संख्या चार है और चार के लिए शब्द इस्तेमाल किया जाता है टेट्रा। तो इसका सही नाम होता है टेट्रा फ्लूओरोएथीन। और इसे आप सुविधा के लिए छोटे रूप में इस प्रकार दर्शा सकते हो। इस कार्बन से हमने दो फ्लूओरिन परमाणुओं को जोड़ा था, इसी प्रकार इस पहले कार्बन से भी हमने दो फ्लूओरिन परमाणुओं को जोड़ा था। अब इसके एन अणु आपस में योगात्मक बहुलकीकरण करते हैं और एक बड़ा अणु बनाते हैं। तो यहाँ पर हम हाइड्रोजन को हटाकर F2 लिख देते हैं। तो इसका नाम क्या होगा? तो इस नाम को यहाँ पर लिखते हैं टेट्रा। अब इस नाम के आगे पॉली लिख देते हैं, तो इसका नाम होता है पॉली टेट्रा फ्लूओरोएथीन। संक्षिप्त में इसे आप पी टी एफ ई बोल सकते हो। एथीन का सामान्य नाम एथिलीन होता है, तो यहाँ पर आप एथिलीन भी लिख सकते हो। और इसका सामान्य नाम है टेफ्लॉन और इसका उपयोग नॉन स्टिक बर्तन बनाने में किया जाता है, जैसे नॉन स्टिक तवा बनाने में किया जाता है। नॉन स्टिक बर्तन ऐसे बर्तन होते हैं जिनमें खाना बनाते समय भोजन चिपकता नहीं है और जलता नहीं है। इन बर्तनों के पेंदे में इस टेफ्लॉन की परत चढ़ी होती। एथीन के इस अणु में यहाँ से हाइड्रोजन परमाणु को हटाकर एक मेथिल समूह जोड़ देते हैं और इसका आईयूपीएसी नाम है प्रोपीन और इसका सामान्य नाम है प्रोपिलीन। और इस प्रोपिलीन के एन अणु आपस में जुड़कर एक बड़ा अणु बनाते हैं और इस बड़े अणु का नाम है पॉलीप्रोपिलीन।
और यह पॉलीप्रोपिलीन के निर्माण की रासायनिक समीकरण है। एथीन के इस अणु में से दोनों हाइड्रोजन परमाणुओं को हटाकर उनके स्थान पर दो मैथिल समूह जोड़ देते हैं। इसका सामान्य नाम है आइसोब्यूटाइलिन। और अब आप स्वयं बता सकते हो कि इसका नाम क्या होगा। पॉलीआइसोब्यूटाइलिन। इस बहुलक में एक विशेषता है, यह लंबे समय तक हवा को पकड़े रखता है। इसी कारण इसका उपयोग टायर और बास्केटबॉल की आंतरिक संरचना बनाने में इसका उपयोग होता है। यह रबर है और इसका नाम है ब्यूना एस रबर और इसके नाम से आप इसे बनाने की रासायनिक समीकरण लिख सकते हो। बीयू का मतलब है ब्यूटाडाइन और इसका पूरा नाम है वन थ्री ब्यूटाडाइन। एस का मतलब होता है स्टायरीन और एन ए सोडियम का प्रतीक है। ब्यूटाडाइन और स्टायरीन आपस में जुड़कर एक बड़ा अणु बनाते हैं, एक बहुलक बनाते हैं। उसी बहुलक को कहा जाता है ब्यूना एस रबर। यहाँ पर Na का मतलब है सोडियम और इस अभिक्रिया में सोडियम उत्प्रेरक का कार्य करता है। यहाँ पर ब्यूटा का मतलब है चार कार्बन और डाई इन का मतलब है कि इसमें डबल बॉन्ड दो बार है और एक डबल बॉन्ड पहले कार्बन से प्रारंभ होता है और दूसरा डबल बॉन्ड तीसरे कार्बन से प्रारंभ होता है। वन टू थ्री यहाँ से प्रारंभ होता है। तो इसके अनुसार सूत्र इस प्रकार लिखा जाता है। अब इस सूत्र को पूरा करना है तो आपको यहाँ पर अपनी ओर से एकल बंध बनाना है। एक कार्बन चार बंध बनाता है, इसने दो बंध बना रखे हैं तो बाकी दो बंध हाइड्रोजन के साथ बनाता है। इस कार्बन के दो और एक तीन बंध है तो यहाँ पर इस कार्बन के साथ एक हाइड्रोजन जोड़कर इसके चार बंध पूरे करने।
इसके भी यहाँ पर तीन बंध है तो इसके साथ एक हाइड्रोजन जोड़ देते हैं। इसी प्रकार इस कार्बन ने यहाँ पर दो बंध बनाए हैं और इसके चार बंध पूरे करने के लिए इसके साथ दो हाइड्रोजन को जोड़ना है। स्टायरीन, तो अभी मैंने आपको बताया था यह एथीन का अणु है और एथीन में एक हाइड्रोजन को हटाकर वहां पर हम एक बेंजीन का अणु जोड़ देते हैं। इस बेंजीन को आप इस प्रकार लिख सकते हो सी सिक्स एच फाइव और इसका नाम है स्टायरीन। इसके एन अणु और इसके एन अणु आपस में क्रिया करते हैं, आपस में जुड़ते हैं और योगात्मक बहुलक बनाते हैं। यहाँ पर दोनों एकलक अणु भिन्न भिन्न प्रकार के, तो जो योगात्मक बहुलक बनता है उसे कहा जाता है सहबहुलक या विषम बहुलक। तो मैंने आपको बताया था कि आपको पाई बंध तोड़ना है। यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर तीन स्थानों पर पाई बंध है, तो यहाँ से पाई बंध को तोड़ देते हैं। इसी प्रकार यहाँ पर पाई बंध को तोड़ देते हैं। अब आपको इन अणुओं को आपस में जोड़ना है और जैसे ही आप इन अणुओं को आपस में जोड़ते हो आपको रबर का सूत्र प्राप्त हो जाएगा। इस प्लस को मैं यहाँ से हटा देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए कि किस प्रकार जोड़ना है। इन दोनों को आपस में जोड़ देते हैं, एन को हटा देता हूँ और इसी प्रकार यह जो बंध है आगे किसी अणु से जुड़ेगा और इसी प्रकार यह बंध आगे किसी अणु के साथ बनेगा। अब बीच में दो बंध रह जाते हैं, इन्हें आपस में मिलाकर यहाँ पर एक बंध बनाना है और इस संरचना को आपको इस तरह से ब्रैकेट के अंदर दर्शाना है और ये जो अणु भाग लेते हैं इनकी संख्या एन होती है, इस एन को आपको यहाँ दर्शाना है और इस प्रकार जो बड़ा अणु प्राप्त होता है यह योगात्मक बहुलक है, यह विषम बहुलक है और इसी को कहा जाता है ब्यूना एस रबर। इस रबर को बनाने में दो एकलक अणु भाग लेते हैं, उनमें से एक स्टायरीन है और दूसरा ब्यूटाडाइन है और यह जो बनता है यह रबर है, तो रबर का आर यहाँ पर लिख देते हैं। तो इसका एक और नाम है एस बी आर।
इस यह रबर है और इसका उपयोग टायर वगैरह बनाने में किया जाता है। इसके अलावा जूतों में भी इसका उपयोग होता है। तो दोस्तों, इसी प्रकार आप ब्यूना एन रबर का रासायनिक समीकरण लिख सकते हो। ब्यू का मतलब है ब्यूटाडाइन और यहाँ पर एन का मतलब है कि जो एकलक अणु इसके निर्माण में भाग लेता है उस एकलक अणु में नाइट्राइल समूह होता है। C H two double bond C H two, यह एथीन है और इस एथीन में एक हाइड्रोजन हटाकर यहाँ पर हम सी एन जोड़ देते हैं। इसी सी एन को कहा जाता है साइनाइड समूह और इसी साइनाइड को नाइट्राइल समूह भी कहा जाता है। तो हमारा दूसरा अणु है नाइट्राइल और इस नाइट्राइल के नाम मैंने आपको पहले बताए थे। इसका नाम है वाइनिल साइनाइड या इसे आप कह सकते हो एक्रिलोनाइट्राइल। अब आपको क्या करना है, इन अणुओं को आपस में जोड़ना है और पता करना है कि जो ब्यूना एन रबर बनता है इस रबर का सूत्र क्या होता है। यह योगात्मक बहुलकीकरण है और इस बहुलकीकरण में सोडियम उत्प्रेरक भाग लेता है। तो अब ऐसा करते हैं, यहाँ से एन को हटा देते हैं ताकि हमें उत्पाद का सूत्र पता चल जाए। इस प्लस को हटा देते हैं। अब इस पाई बंध को तोड़ देते हैं, इन दोनों को जोड़ देते हैं और इसे आगे इस प्रकार दर्शा सकते हैं। यह यहाँ पर आगे किसी अणु से जुड़ जाता है, इसी प्रकार यहाँ भी यह बंध किसी अन्य अणु के साथ बनता है और ये दोनों आपस में मिलाकर यहाँ पर एक बंध बना देते हैं और इस पूरे अणु को इस तरह से ब्रैकेट में लिखकर यहाँ पर एन लिख देते हैं और इसी का नाम है ब्यूना एन रबर। इस अणु को बनाने में नाइट्राइल भाग लेता है, ब्यूटाडाइन भाग लेता है और यह रबर है तो इसे संक्षिप्त में कहा जाता है एन बी आर। दोस्तों, यह रबर अग्नि प्रतिरोधक होता है, मतलब इस रबर पर आग का कोई असर नहीं होता। इसी कारण इसका उपयोग तेल के टैंक बनाने में किया जाता है।
जमीन से निकला हुआ तेल कच्चा तेल, उसे पेट्रोलियम कहा जाता है और उस पेट्रोलियम को एक देश से दूसरे देश तक पहुंचाने के लिए जहाज़ों का उपयोग होता है। इन जहाज़ों में तेल के बड़े-बड़े टैंक होते हैं और ये टैंक सुरक्षित होना बहुत ज़रूरी है, वरना बड़ी दुर्घटना हो सकती है। तो इन टैंकों को बनाने के लिए इस रबर का उपयोग होता है। यह अग्नि प्रतिरोधक रबर है। तो दोस्तों, ऐसे एकलक अणु जिनमें दो क्रियात्मक समूह होते हैं, जैसे इस एकलक अणु में दो कार्बोक्सिलिक अम्ल समूह और इस एकलक अणु में दो अल्कोहल क्रियात्मक समूह और वे सभी एकलक अणु जिनमें दो क्रियात्मक समूह होते हैं, मतलब द्विक्रियात्मक समूह युक्त एकलक अणु संघनन बहुलकीकरण करते हैं और इनसे बनने वाला बहुलक संघनन बहुलक कहलाता है। और इस अभिक्रिया में आपको याद रखना है कि जब दो एकलक अणु आपस में क्रिया करते हैं तो उन एकलक अणुओं के बीच H और OH आपस में जुड़कर H2O के रूप में बाहर निकल जाते हैं। मतलब दोनों एकलक अणुओं के क्रियात्मक समूह आपस में क्रिया करते हैं और उस क्रिया में छोटे अणु बाहर निकलते हैं। अधिकतर उस अभिक्रिया में जो अणु बाहर निकलता है वह जल का अणु होता है। इसी कारण इसे कहा जाता है संघनन बहुलीकरण। तो दोस्तों, इसका सबसे अच्छा उदाहरण है nylon double six. Nylon double six बनाने की रासायनिक समीकरण आप आसानी से लिख सकते हो, परंतु आपको याद रखना होगा कि नायलॉन डबल सिक्स कौन से एकलक अणुओं से बनता है, मतलब एकलक अणुओं का नाम याद रखना होगा। और यदि आप नायलॉन डबल सिक्स के एकलक अणुओं का नाम याद रखते हो तो इन नामों से आप पूरी समीकरण बहुत ही सरलता से लिख सकते हो।
इसे बनाने के लिए दो प्रकार के एकलक अणु होते हैं, हेक्सामेथिलीन डायमीन और दूसरा है एडिपिक अम्ल। इस एडिपिक अम्ल का एक और नाम है टेट्रामेथिलीन डाइकार्बोक्सिलिक अम्ल। हो सके तो आपको यह नाम याद रखना है। इन दोनों नामों को याद रखकर समीकरण, पूरी समीकरण किस प्रकार लिखते हैं, ध्यान से इस वीडियो को देखना। यह तो आपको पता होगा कि एक संख्या के लिए मोनो शब्द का उपयोग किया जाता है, दो के लिए डाई, तीन के लिए ट्राई, चार के लिए टेट्रा, पाँच के लिए पेंटा, छः के लिए हेक्सा। इस तरह से इन अंकों को इन शब्दों में बोला जाता है। तो यहाँ पर हेक्सामेथिलीन डाइएमीन का क्या अर्थ है, इसी नाम से हम सूत्र लिखते हैं। हेक्सा का मतलब छः होता है और मेथिलीन, इस समूह को मेथिलीन कहा जाता है। तो ऐसा करते हैं, इस मेथिलीन के स्थान पर यहाँ पर हम सी एच टू समूह बना देते हैं। मेथिलीन के आगे हेक्सा लिखा हुआ है और हेक्सा का मतलब होता है कि इसकी संख्या छः, मतलब यह सी एच टू समूह यहाँ पर छः बार लिखा हुआ है। आप इसे इस प्रकार भी लिख सकते हो, C H two, C H two, C H two, C H two, C H two. इतनी बार लिखने से अच्छा है कि इसे एक बार लिखा जाए और कोष्टक लगाकर उसकी संख्या को नीचे लिख दिया जाए। तो हमने हेक्सामेथिलीन को यहाँ पर लिख दिया। अब हमें लिखना है डाई एमीन। इस क्रियात्मक समूह को एमीन कहा जाता है और यहाँ पर दो बंध है, तो हम इन दोनों बंधों के साथ दो एमीन जोड़ देते हैं। डाई एमीन का मतलब यह होता है। हेक्सामेथिलीन डाइएमीन का यह रासायनिक सूत्र है। टेट्रामेथिलीन डाइकार्बोक्सिलिक अम्ल, टेट्रा का मतलब चार होता है, मेथिलीन यहाँ पर मेथिलीन समूह की संख्या चार है। डाइकार्बोक्सिलिक अम्ल का मतलब है कि इस मेथिलीन से दो क्रियात्मक समूह सी डबल ओ एच जुड़े हुए हैं। आप चाहे तो इस क्रियात्मक समूह को पूरा संरचना के साथ इस प्रकार लिख सकते हैं।
और इस NH2 को भी आप इस प्रकार लिख सकते हो, नाइट्रोजन से यहाँ पर दो हाइड्रोजन परमाणु जुड़े। इसी प्रकार यहाँ पर तो इस अभिक्रिया में हेक्सामेथिलीन डाइएमीन के N अणु, टेट्रामेथिलीन डाइकार्बोक्सिलिक अम्ल के N अणु आपस में संघनन बहुलीकरण करते हैं और नायलॉन डबल सिक्स बनाते हैं। तो इस इन दोनों की अभिक्रिया से उत्पाद क्या बनता है उसे मैं बताने जा रहा हूं, आपको ध्यान से समझना है। क्रियात्मक समूह एमीन का एक हाइड्रोजन और कार्बोक्सिलिक अम्ल का OH समूह, यहाँ से आपको आउट करना है, मतलब निकालना है। वह बहुलकीकरण जिसमें छोटे अणुओं का विलोपन होता है, जैसे जल का अणु बाहर निकलता है, उसे कहा जाता है संघनन बहुलकीकरण। तो यहाँ पर H और OH को जोड़कर आपको हटाना है और इसे जल के रूप में बाहर निकालना है और इन्हें आपस में जोड़ना है। इसी प्रकार इस समूह का यह OH यहाँ से हटाना है, क्योंकि यहाँ भी यह किसी अन्य अभिकारक के साथ बंध बनाता है। इसी प्रकार इस अणु का हाइड्रोजन यहाँ से हटाना है, क्योंकि इसका हाइड्रोजन किसी अन्य अणु के साथ इस प्रकार बंध बनाता है। अब आपको इसे ब्रैकेट के अंदर दर्शाना है और इनकी संख्या n होती है, तो n अणु जब आपस में जुड़ जाते हैं तो उस संख्या को ब्रैकेट के नीचे लिखा जाता है। इस अणु में आप देख सकते हो कार्बन परमाणु की संख्या 6 और इसमें बीच में 4 कार्बन परमाणु हैं, पांचवा और छठा। यहाँ पर कुल कार्बन परमाणुओं की संख्या 6। तो नायलॉन डबल सिक्स के नाम में डबल सिक्स आता है, तो इसका मतलब होता है कि इस अभिक्रिया में 6 कार्बन वाला और 6 कार्बन वाला एकलक अणु आपस में क्रिया कर बहुलक बनाते हैं। यहाँ पर नायलॉन शब्द दो देशों के नाम से मिलकर बना है, न्यूयॉर्क और दूसरा देश है लंदन। न्यूयॉर्क से लिया गया एन वाई और लंदन से लिया गया एल ओ एन और इसका नाम रखा गया नायलॉन डबल सिक्स।
दोस्तों वीडियो में बताने के लिए और भी बहुत कुछ है, तो इसका मैं पार्ट टू बना दूंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thanks. यदि आपको इसमें कुछ और समझना है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो और मुझसे पूछ सकते हो।